दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे jagjit singh के बारे में। जी हाँ दोस्तों, jagjit singh ghazal गायकी की एक महान नाम है। jagjit singh का जन्म 8 फरवरी 1941 को श्री गंगानगर बीकानेर में हुआ था। jagjit singh को मीठी, मधुर और महकती सी आवाज़ का जादूगर माना जाता है। दोस्तों, jagjit singh रेडियो और स्टेज पर गाना शुरू कर दिए थे, तब उनके पिता उन्हें इंजीनियर बनाना चाहते थे। jagjit singh के पिता चाहते थे कि वे अफसर बने और jagjit singh ने गुरुद्वारों से संगीत सीखा। दोस्तों, jagjit singh प्रसिद्ध संगीतकार पंडित छगनलाल शर्मा और उस्ताद जमाल खान के शिष्य थे। दोस्तों, jagjit singh के चार बहनें और दो भाई थे। jagjit singh कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी से इतिहास में पोस्ट ग्रेजुएट करके उन्होंने डिग्री हासिल की। दोस्तों, जालंधर में कलकत्ता की कला की डिग्री में अध्ययन करते हुए jagjit Singh all India radio के लिए गाने और संगीत देने का काम शुरू कर चुके थे। jagjit singh के परिवार की आर्थिक स्थिति काफ़ी कमज़ोर थी और गांव में बिजली न होने के कारण उन्होंने लालटेन से पढ़ाई की। मुंबई में शुरुआती दिनों में jagjit singh शादियों में परफॉर्म करके गुजारा किया करते थे। 1967 में jagjit singh की मुलाकात chitra singh से हुई, जिन्होंने अपने पति को तलाक देकर jagjit singh से शादी की। 1970 और 80 के दौर में jagjit singh और उनकी पत्नी ghazal गायन में ज़बरदस्त सफलता हासिल कर, की और jagjit singh और उनकी पत्नी साथ साथ बहुत सारे गाने फिल्माए उन्होंने और उनके एल्बम संगीत कंपनी एच एम वी को भी सबसे अधिक गाने बिकने वाले रिकॉर्ड का दर्जा प्राप्त है। दोस्तों, jagjit singh और लता मंगेशकर के साथ गाया हुआ गाना नॉन फिल्मी एल्बम एच एम वी का सबसे अधिक बिकने वाला एल्बम है। jagjit singh ने कई भाषाओं में गाने गाए हैं। 2003 में jagjit singh को भारत सरकार ने पद्म भूषण से सम्मानित किया। 2014 में jagjit singh के सम्मान में भारत सरकार ने डाक, डाक टिकट जारी किया। अपने पाँच दशक के करियर में jagjit singh ने करीब 80 एल्बम में गाना गाए। jagjit singh को ghazal को लोकप्रिय बनाने का श्रेय भी दिया जाता है। दोस्तों, jagjit singh ने ऐसी कविताएं गाने के लिए चुनी जो भीड़ से जुड़ाव रखती थी। दोस्तों, jagjit singh अकेले ऐसे कलाकार हैं जो पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के लिखित गाने को गाए थे और उन्हें संगीतबद्ध भी किया। दोस्तों, jagjit singh सामाजिक समस्याओं के हल के लिए प्रयासरत रहते थे। jagjit singh ने गीतकार को किसी एल्बम की कमाई में हिस्सा दिए जाने की शुरुआत की। प्रसिद्ध गायक कुमार सानू को बॉलीवुड गायकी का पहला ब्रेक jagjit singh ने ही दिया था। दोस्तों, jagjit singh सितार वादक पंडित रविशंकर के साथ मिलकर कला और संस्कृति के खिलाफ हो रहे खिलवाड़ के विरुद्ध उन्होंने आवाज़ उठाई। jagjit singh ने उन्नीस सौ बयासी में concert live at Royal Albert Hall के टिकट तीन घंटे में बिक गए थे।
दोस्तों, jagjit singh का उन्नीस सौ सतासी में जारी एल्बम बियॉन्ड टाइम भारत की पहली ऐसी एल्बम थी जिसे डिजिटली रिकॉर्ड किया गया। उन्नीस सौ नब्बे में एक एक्सीडेंट में बेटे विवेक के निधन के बाद पत्नी ने गाना बंद कर दिया था। दोस्तों, 23 दिसंबर 2011 को jagjit singh सेलेबल हेमरेज से ग्रसित हो गए और jagjit singh का निधन 10 अक्टूबर 2011 को हुआ। तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों, वीडियो पसंद आई तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं दोस्तों एक नई वीडियो में बड़े इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।